तीस गड़ के एक मात्र जो हैं, राज्य मंत्री आवास की जिम्मेदारी उन्हें दी गई है, अमिश्चाह ग्रह विभाग वैसे ही समालेंगे, रक्षा मंत्री की जिम्मेदारी राज्यासिंग के पास ही होगी, अमिश्चाह ग्रह मंत्री की जिम्मेदारी अब देखना ही द अश्विनी चौबे रेल चलाते रहेंगे तो थोड़ी देर में लगभग ये पूरी तस्वीर साफ हो जाएगी मनुवर लाल शहरी विकास मंत्राले अमिश्जा हाग्रें मंत्री राजा सिंग रक्षा मंत्री नितन गटकरी सड़क परिवान मंत्री एज शंकर विदेश मंत्री शिवराज सिंग चौहान क्रशी मंत्री बार बार हला की यही बात कही जा रहे थी अजय टम्टा हर्श मलहुत्रा सलक परिवहन राज्यमंत्री तो मंत्रियों को बिवागों का बटवारा हो चुका है तोखन साहू हाउसिंग अर्बन अफेर्स जो जम्मेदारी दी गई है मनुहर लाल को उसी के जो राज्यमंत्री है शहरी विकास राज्यमंत्री के जम्मेदारी समभा लेंगे तोखन साहू श्रीपद नाइक उर्जय राज्यमंत्री जीतन राम मांजी मंत्री उद्योगों से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण मंत्राले जीतन राम मांजी के पास MSME मंत्री उर्जय राज्यमंत्री श्रीपद नाइक तो धीरे धीरे अब यह लिस्ट अपडेट होती जा रही है विभागों का बटवारा नितन गटकरी को सलक परिवन मंत्राले के जिम्मेदारी यह सब से पहले हमने आपको बताया था दरमरण्द्र प्रधान शिक्षा की जिम्मेदारी देखते रहेंगे शिवराज सिंग चौहान के पास क्रिशी और ग्रामीन विकास दो Ban अवार्ड को रिकॉर्ड तरीके से मध्रदेश के खाते में करना प्ररडक्शन बढ़ाना इन सब को देखते हुएirm क्रशी मंत्री क्रशी के साथ साथ ग्रामीन विकास भी उनके पास रहेगा दर्मेंदर प्रधान को सिक्षा मंत्राले की जम्मेदारी दी गई है कृषि पंचायत ग्रामीन विकास मंत्राले की जिम्मिदारी शिवराज सिंग चौहान के पास तो घंसाहू शहरी विकास राज्यमंतरी गजन सेखावत संस्कृती और परेटन की जिम्मिदारी इनके पास रहेगी गजन सेखावत जीतन राम मांजी, MSME, इनके पास रहेगा बाकी जो महत्वपूर्ण लिस्ट है, कृशी शिवराज सुरेश गोपी इंदरजीत सिंग, ये परेटन राज्यमंत्री सुरेश गोपी, वामपंत पर पहला भगवाद वज वामपंत के किले में गढ़ में, वामपंत के आखरी गढ़ में पहला भगवाद वज है, सुरेश गोपी का अफवाहे भी उड़ोगें कि सुरेश गोपी ने कहा के नहीं, मैं तो मंत्री नहीं बनना चाह रहा हूँ लेकिन वो मंत्री बनेंगे, ये अफवाहे थी निर्मला सीता रमन वित्ति के जिम्मेदारी संभालती रहेंगी नर्मेंदर प्रधान सिक्षा के जिम्मेदारी संभालते रहेंगे ये नए अपडेट लगातार हम आपको बता रहे है शिवराज सिंग चौहान दो मंत्राला इनके पास क्रशी के साथ साथ पंचायती राज ग्रामीन विकास ये संभालते रहेंगे 65 साल विदीशा सीट कार्तिके और कुनाल लंबे अर्से तक मद्धिप्रदेश के मुख्यमंत्री आठ लाग से ज़्यादा की लीड से जीते हैं अश्मिनी वैश्णों को सूचना प्रसारण की जिम्मेदारी दी गई है निर्मला सीता रमन वित्व मंत्राले समालती रहेंगी कल हमने इस बात का जिकर भी किया था इतने कठिन दौर में एकॉनमी और रुपए दोनों को उन्होंने जबरदस तरीके सक ठामे रखा नितन गटकरी उनका एक बहतरी ट्रेक रिकॉर्ड सुरेश गोपी इंदरजी सिंग परेटन राजय मंत्री की जिम्मेदारी इने दी गई है चिराग पास्वान खेल मंत्री बनाए गए है जेपी नड़ा सॉस्थ्य मंत्री बनाए गए है सबसे ज़्यादा चुनौति कूंड महकमा जेपी नड़ा को सॉस्थ्य मंत्री की जम्मेदारी चिराग पास्वान खेल मामिलों के मंत्री मोधी के मंत्रियों में विभागों का बढ़वारा अश्विनी वैश्थ्यों को सूचना प्रसारण के जम्मेदारी दी गई है निर्मला सीता रमंण वित्त मंत्रा ले संभालेंगी चिराग पास्वान खेल मंत्री पांच सीटें चिराग की पार्टी के कोटे में और पांचों की पांचों वो जीत कर आये हैं कोई डिमांड में नाम नहीं आया कहा जो जम्मेदारी मिलेगी वो निभाई जाएगी चिराग पास्वान कल से लगार्थार ट्रेंड कर रहे हैं किशोरियों में भी लोकप्रिय हो रहे हैं जेपी नड़ा स्वास्थ्य मंत्री बनाए गए हैं हम इश्चाह ग्रह मंत्री के जम्मेदारी संभालेंगे शैलेंद्र भधोरिया इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं विनीत दिली से हमारे साथ जुड़े हुए हैं विनीत तस्वीर लगभग साफ और जिन पर जादा निगाहें थी वो भी जैसा हमने बताया था जैसा आपने जानकारी दी थी कि ये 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 नजर आएगा वही कमोबेश हुआ जे जी निशुत तोर पर ललित मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसा कि ये भी हम चर्चा कर रहे थे कि शिवरा सिंग चोहान जो है उन्हें बड़ा मंत्राले जो है वो दिया जाएगा तो अगर हम देखें सीसीएस के बाद जो सबसे बड़े मंत्राले अगर हम देखें बजट के तोर पर जिसको हम कह सकते कि बड़े मंत्राले हैं तो दो बड़े मंत्राले जो है वो शिवरा प्रशास्निक अनुभव रहा है उसके अनुषार शिवरा सिंग चोहान को बड़ी जिम्मेदारी जो है वो दी गई है साथी साथ पंचायती राज विभाग की जो जिम्मेदारी है वह भी उनको दी गई है इसके साथी साथ मैं आप बताना चाहूंगा कि जिस तरह से अगर हम देखे 36 गड़ से आते हैं तोखन साहू उन्हें भी बड़ी जिम्मेदारी जो है वो दी गई है शहरी विकास मंत्राले का जो विभाग है वो तोखन साहू को जो है वो दिया गया है इसके साथी साथ अगर हम बात करें शिवरा सिंग चोहान की अभी हम बात कर रहे थे उनक सकते हैं कि CCS के बाद जो सबसे महत्तुपूर्ण दो विभाग हैं वो विभाग जो है वो शिवरा सिंग चौहान को दिये गए हैं यहातार वह क्रिशी बिदे सबसें पहला फैसला लिया तब भी उन्होंने किसानों के हित में फैसला लिया ये इसके शाथी साथ हम हम बात करें पंचायट एवन ग्रामीड विकास की बात करें तो कैबिनेट की ओर से जो सबसे बड़ा फैसला आया है पहला फैसला आया है मोधी 3.0 का उसमें पूरे देश में तीन करोड घर जो बनानी की बात हुई है प्रधान मंतरी योजना के तहत उसमें हम कह सकते कि ग्रा अमिन विकास मंतराले की ओर से आवास बना जाएंगे तो प्रधान मंतरी नरेंद मोधी के 3.0 का जो सबसे बात करें तो वह जिम्मेदारी जो है वह बनेशिवरासिंग चोहान को दी गई है इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें गजेंजे में शिंग शिखावत की बात करें उन्हें कल्चर और टुरिज्म का मंतराले है वो दिया गया है जी ललित जी मैं आऊंगा आपके पास दरसल शैलेंद्री भी हम ऐसा जुड़े हुए है शैलेंद्र लगातार निगाहे थी क्या कुछ जिम्मेदारिया मध्यपरदेश को मिल रही है अब खेती किसानी की बात हो शिवराज सिंग चौहान का जिकर नाओ वही पोर्टफोलियों ने मिला है हाला कि एक दो नाम अभी और बाकी है जिन पर निगाहें जमी हुई है इन सब के बीच के अपडेट आपके पास देखे एक रोचक फैक्ट में अलेलित आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो दो मंत्रालाय सिवराज सिंग चौहान को मिले इसके पहले भी मध्यपरदेश के कोटे में ये मंत्रालाय मोधी सरकार में रह चुके हैं केंद्रिय मंत्री रहे नरेन सिंग तोमर रामीड वें पंचाथ मंत्रालाय भी समाल चुके और बाद में वो एग्रिकल्चर मिनिस्टर के तौर पर भी लंबे समयता कोनों ने काम किया तो ये एक बड़ा रोचक तत है कि मध्यपरदेश के हिस्से में एक वार फिर वो दोन दखाने का काम है वह मध्यपरदेश के तरफ से लगातार किया और यही कारण है कि उनको बारे में लगातार कयास लगाता जा रहे थी कि उनको कर्शी मंत्रालाई मिल सकता और वही हुआ भी और तुसरा जो वह भाग है बहुत रुची का बश्याग मध्यपरदेश मैं अब देश भर के ग्रामीड विकास मंत्राले की जिम्मेदारी सौपी गई है तो निश्चत तोर पर उनके जो काम है जो आठारा साल का सरकार का अनुभव रहा है जिस तरीके सरों ने काम किया है और उसी सब को आधार रखते हुए उनको ये दो बड़े मंत्राले दिये गया है हला में एरपोर्ट का बस्तारी करण किया गया है गौालियर जैसा एरपोर्ट बहुत कम समय में बनकर तैयार हुआ है तो क्या एक बार फिर वो इसी भूमका में नजर आएंगे और दूसरी बात अगर जो बात करें तो तीसरे कैबिनेट मंत्री के तौर पर जो है वो बीरेंद जाहें टिकी हुई है अब विनीत हमाएं साथ लगातार बने हुए विनीत एक बात और नजर आती है मध्यप्रदेश को लेकर कुछ इस्तियां मध्यप्रदेश चतीजगर को लेकर अगर कुछ अपडेट हो वो हमसे साजा करें एक बात दूसरी बात कि जो अश्विनी वैस करताना चाहूंगा कि अगर अश्विनी वैसनेफ के बात हम करें तो लगातार हम जिस तरह से देख रहे थे कि रेल का जिस तरह से विकास हो रहा था और हम उसकी बात पहले भी चर्चा कर रहे थे कि रेलवे का जो भाग है वो बीजेपी के पास ही रहेगा बीजेपी के जो जो सांसद होंगे उन्हीं के पास रहेगा और अश्टनी वैसनर जो कंटिन्यू कर रहे हैं रेलवे में उनके वहीं रेलवे की जिम्मेदारी जो है वो दी गई है जिस तरह से अगर हम देखे रेलवे आधुनीकी करण का जिस तरह से कामका जो है जो है वो चल रहा है उसे प् लाइनों का डबली करन जो है वो हो रहा है साथी साथ जिस तरह से हम देख रहे हैं कि रेलवे के कई PSU जो है वो लगातार बेहतर काम कर रहे हैं चाहे वो अगर हम देखे वंदे भारत ट्रेन हो वो बनाय जा रहे हैं अब जो है वंदे भारत स्लीपर भी लाने की जो बात है वो भी अब सामने आ रही है तो निश्रत तोर पर जिस तरह से गर हम देखे रेलवे का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो जिस तरह से बदल रहा है और जिससे पृदानमन्तिर नरन्यग बोदी ने साफ तौर पर कहा है रेलवे का कालप वह किया जाएगा चाहि Commonwealth का दोहरी करण हो नय वैट टेकनलोजी के जो रेल इंजेन है वह लाने की बात हो रेल के नड बागी जो है वो लाने की बात हो या फिर जिस तरह से signaling की बात हो या फिर हम जिस तरह से देख रहे हैं कि एंटी collision device जो है वो पूरे देश में लगाने की बात हो freight corridor बनाने की बात हो जिस तरह से railway के विकास पर या फिर हम कह सकते हैं कि railway के infrastructure पर सरकार का ध्यान है प्रधानमंति नरेंदर मोदी का ध्यान है उसको देखते हुए जो अश्नी वैसनम ने जिस तरह से पिछली बार काम किया था वो जिम्मेदारी जो है वो इस बार भी उन्हें continue किया गया है इसके साथ हमें सुत्र हैं कि INB ministry का पदबार है वो भी उन्हें दिया गया है सरकार की इमिज बनाने की बात हो ब्रैंडिंग बनाने की बात हो तो वो आईनवी मिनिस्टर के माद्यम से जो है वो मोदी सरकार जो पर करेगी अश्नी वैसनव को जिम्मेदारी दी गई है जिस तरह का उनका कद रहा है या फिर हम का सकते हैं कि जिस तरह से उन्होंने काम काज किया है एक और बड़ी बात यहाँ पर मैं ललित में आपो बताना चाहूंगा कि अगर मद्ध प्रदेश की भी बात हो रही है तो अगर हम देखे अश्नी वैसनव को जो है वो चुनाव प्रभारी बनाया गया था जब मद्ध प्रदेस विधान सभा के चुनाव हो रहे थे तो निश्ट तोर पर अर्श्णी वैसनम की अगर हम बात करें तो अब विधान सभा में चुनाव प्रभारी जो थे वो मद्ध प्रिदेश के थे तो निश्ट तोर पर वो मद्ध प्रिदेश को जो है बहतर तरीके से जानते हैं बहतर तरीके से समझते हैं और अब आने वाले और ऐसे में अगर वो मत्प्रदेश को बेहतर तरीके से समझते हैं तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि मत्प्रदेश का रेलवी का भी विकास है वो भी काफी तेजी से जो है वो हमें देखने को मिल सकता है जी ललित बिल्कुल ये बात सही है और लगभग जो बात आप कहे रहे थे कि जो CCS से जुड़े important portfolio है वो वही रहेंगे जो तिरादित सिंधिया से जुड़ा एक बड़ा अपडेट मिल रहा है कि टेलीकॉम की जम्मेदारी भी उन्हें दी गई है शलेंब्र क्या कुछ अपडेट आपके पास सुहन के अलाबा मद्यप्रदेश के किसी भी दूसरे मंत्री के प्रफाइल के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी ने उम्मीद यही है कि जिस तरीके से लगातार ये कायास लगाया जा रहे है कि जोत्रादित सिंधिया को भी वड़े मंत्राले की मिल सकती है तो नागरेक उड्डियन के साथ साथ अभी वह इस्पात मंत्राले देख रहे हो सकता है कि उनको कोई एक नया मंत्राले भी उनके हिस एनको भी उनके झाटे में आसकते है कुछ एक नए मनत्राले की जिम्मीदारी दीचा सकती क्लाओं। काल की बात हो दूसरे कारकाल की बात हुआ दोनों में मंतराला हुं द्ट समङ्य चुके हैं तो ऐसे में अब थी तीसरे के बार्देश के तौरर पर ऋदेलत क्र ऊत्तेया मं चौने जाने जाते आठक उनके पास आखिर कौन सा डिपार्टमेंट जाता है और जिस तरीके से इस वार मद्दप्रदेश में दो आदिवासी चेहरों को सांद दिया गया है चाहिए बाइशावत